हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel AtoZ Works.
नमस्कार मित्रों, आज हम आप लोगों को बताएंगे कि ट्रांसफार्मर क्या होता है और कैसे काम करता है।
ट्रांसफार्मर को हिंदी भाषा में परिणामित्र बोलते हैं।
ट्रांसफार्मर एक ऐसा विद्युत यंत्र है जो कि एक एसी प्रत्यावर्ती सप्लाई की फ्रीक्वेंसी को बिना बदले उसे कम या ज्यादा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल उन डीसी उपकरण पर किया जाता है जो कि एसी सप्लाई द्वारा चलाए जाते हैं, जैसे कि एम्पलीफायर, बैटरी चार्जर इत्यादि। डीसी उपकरण के मुकाबले बहुत कम बिजली से चलते हैं, जैसे कि ऑडियो एम्पलीफायर 12 वोल्ट डीसी से काम करता है। इसीलिए ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करके पहले एसी वोल्ट को 220 वोल्ट से 12 वोल्ट में बदला जाता है और फिर इसे रेक्टिफायर की मदद से एसी से डीसी में बदला जाता है। सबसे पहले ट्रांसफार्मर का आविष्कार सन 1831 में माइकल फैराडे साहब ने, बाद में सन 1832 में जोसेफ हेनरी साहब ने करके दिखाया था। आज ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल बिजली के हर क्षेत्र में हो रहा है। बड़े से बड़े पावर स्टेशन से लेकर एक छोटे से घर में भी ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल किसी न किसी रूप में किया जा रहा।
हर जगह ट्रांसफार्मर का सिर्फ एक ही काम होता है, बिजली को कम या फिर ज़्यादा करना। वीडियो को बड़ा न करके हम आगे की वीडियो में समझेंगे कि ट्रांसफार्मर के भाग। धन्यवाद।
फ्रेंड्स, आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।